आज हम बात करते हैं अस्थमा की। अस्थमा एक क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है जिसमें मनुष्य जिसमें मनुष्य की सांस की नली में सूजन आ जाती है, जिससे खांसी आना, सांस लेने में दिक्कत होना और सीटी जैसी बजने लगती है। अस्थमा की पहली स्टेज होती है एक्यूट ऑनसेट अस्थमा। इसमें मनुष्य को धूल और दूसरी तरीके की एलर्जी दूसरी तरीके की एलर्जी से परेशानी होने लगती है, उसकी सांस उसको सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और खांसी आने लगती है। इसका मुख्य कारण होता है एलर्जी। जो एलर्जी एलर्जी एलर्जन पार्टिकल्स होते हैं वो आपके सांस की नली में जाके बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से सांस की नली वो कंजेस्ट होने लगती है और खांसी आने लगती है। इसमें इसमें जो जिसको इस चीज़ इस तरीके की एलर्जी है और पता है कि मुझे इस चीज़ से एलर्जी है, तो अगर वहाँ पे जाए तो मुंह पे कपड़ा बांध ले, मास्क प्रयोग करे और कोशिश करे कि धूल में और इस सब चीज़ों से बचाव करे।
सर, इन्हेलर का प्रयोग कितना कारगर होता है अस्थमा में?
इन्हेलर का प्रयोग कारगर होता है अस्थमा में। इसको जो है बेसिकली इन्हेलर कई तरीके के आते हैं, जिसमें से आपका <clears throat> जो स्टेरॉइड्स होते हैं वो इन्फ्लेमेशन को, सांस की नली के इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं। तो जब सांस की नली इस इन्हेलर लेने के बाद सांस की नली खुल जाती है तो मनुष्य को आराम मिल जाता है इससे।
सर, क्या इन्हेलर की आदत भी लग जाती है?
नहीं, ऐसा नहीं है कि इन्हेलर की आदत लग जाती है। बेसिकली होता क्या है कि इस विषय में लोगों को काफ़ी भ्रांतियां हैं कि मैं एक बार इन्हेलर लेने लगूंगा तो मुझे इन्हेलर की आदत पड़ जाएगी। बेसिकली इन्हेलर में दवाई डायरेक्ट आपके लंग में जाती है, बनिस्बत आप दवाई खाएंगे तो वो पूरे शरीर में जाएगी। इन्हेलर से दवाई जहाँ जहाँ आपको ज़रूरत है, सांस की नली में आपको ज़रूरत है दवाई की, क्योंकि आपके बाकी बाकी शरीर तो आपका सही है, सांस की नली में दिक्कत है तो सांस की नली में ही दवाई जा रही है। तो इससे ऐसी कोई वो नहीं है कि इससे आदत पड़ जाती है या फिर और इस और कोई दिक्कत होती है।
सर, अस्थमा के मरीज अगर प्रिवेंशन ना लें तो वो उनका अस्थमा क्रोनिक हो सकता है।
हाँ, अस्थमा के मरीज अगर प्रिवेंशन नहीं करते हैं तो इसके आगे की स्टेज होती है स्टेटस एस्थमेटिकस, जिसमें मनुष्य को एकदम से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, खांसी आने लगती है और कभी-कभी मतलब इसका सीवियर अटैक हो जाता है तो मनुष्य की जान भी जा सकती है। इसके लिए अगर इस तरीके से कभी होता है तो जो भी मरीज़ है या जो साथ में है उसके, उसको तुरंत अस्पताल ले जाए, ऑक्सीजन दे और डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब की गई दवाइयाँ स्टार्ट कराए और हॉस्पिटलाइज करे मरीज़ को।
सर, अगर किसी आदमी को एकाएक दमा का दौरा पड़ जाए तो उस समय उसके साथ मौजूद आदमी को या उसको क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए? तुरंत क्या करना चाहिए?
अगर अगर किसी अगर आपके साथ में किसी को एकदम से दमा का अटैक पड़ता है तो कोशिश करें कि उसको खुले में ले जाएं उसको सीधा बैठाने की कोशिश करें ताकि उसकी जो है सांस की नली में रुकावट ना आए कोई भी। और अगर झाग या फेना इस तरीके कुछ भी आता है तो उसे साफ़ करने की कोशिश करें। ज़बरदस्ती अंदर नहीं साफ़ करें, बस जितना आप मुंह पे साफ़ कर सकते हैं और उसकी नोज़ को जो है क्लीन करने की कोशिश करें। इससे जो है मनुष्य को आराम मिलेगा और जितनी जल्दी से जल्दी हो सके मेडिकल हेल्प लें।
सर, सीओपीडी के विषय में कुछ बताइएगा।
COPD basically chronic obstructive pulmonary disease है। इसमें सांस इसमें फेफड़ों में स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से आदमी को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। सीओपीडी में सीओपीडी का मेन कारण स्मोकिंग है, धुआं है। जो लोग स्मोक करते हैं या धुएं धुएं के साथ में काम करते हैं, जैसे कोल माइन वर्कर्स, इस तरीके के लोग हो गए जिन जिनको रेगुलर धुएं के संपर्क में रहना पड़ता है, जिनको रेगुलर धुएं के संपर्क में रहना पड़ता है। हमारी गृहिणियाँ जो खाना बनाती हैं उस और उसका जो धुआं उड़ता है वो फेफड़ों में जाता है, फिर वहाँ पे जाके प्रॉब्लम क्रिएट करता है। सीओपीडी सीओपीडी में सीओपीडी के भी सेम लक्षण होते हैं जो दमा के होते हैं। उसमें भी आदमी को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, ब्रेथलेसनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, खांसी आने लगती है, कभी-कभी स्पुटम भी आता है।
सर, क्या अस्थमा का नेक्स्ट स्टेज सीओपीडी हो सकता है?
नहीं, ज़रूरी नहीं है अस्थमा का नेक्स्ट स्टेज सीओपीडी हो। आदमी को ज़िंदगी भर अस्थमा भी रह सकता है अगर वो दवाइयों पे चले। सीओपीडी अस्थमा से अलग है, लेकिन अस्थमा के मरीजों को सीओपीडी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं।